हाई गाइज आम सुदॉफ विल्कम बाक तो माई चानल यू एंड मी प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चानल यू एंड मी को और बेल बिटन पर क्लिक करें ब्यूटी, मेकप, कुकिंग एंड डिय वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए आज का वीडियो हमारा एक्स्प्रेमेंटल वीडियो है जिसमें मैं मिठाई की रोटी बनाए जा रही हूँ हाँ आप लोग ने सही सुना मिठाई की रोटी एक्चली मुझे इस तर से मिठाईयां पसंद नहीं आती हैं मुझे से खाई नहीं जाती तो मुझे एक सटन आइडिया आया कि क्यों न इसकी मिठाई की स्टफिंग की रोटी बनाए जाए तो मैंने ये मिठाई की रोटी क्राई किया है और ये बहुत अच्छा बना है मिठाई की रोटी बनाने के लिए मैंने यहां पर तीन-चार मिठाई ली हैly फोर पिस मिठाई ली हैं इस तर की ड्राय मिठाई की लेँ यह यह नहीन हो तो कोई भी ड्राय मिठाई आप ले सकते हैं नेक्स मैंने गुंधाओ आता ब्राय आता चक्ला और बिलन लिय.» दूसरी तरफ मैंने गैस को गैस पे तवा रखके उसे अन कर लिया है और इधर इन मिठाईयों पे जो भी ड्राइफ रूट्स लगे वे उन्हें हमें निकाल लेना है मैं इस तरह से सारे मिठाईयों पे जो भी ड्राइफ रूट्स लगे वे उसे निकाल लूँगी और अब मैं नाइफ की हिल्प से इस ड्राइफ रूट्स को महीन कट कर लोंगी स्मॉल पीसेज में आप और भी अगर अगर एडिशनल ड्राइफ रूट्स आना चाहते हैं तो थोड़ा बहुत डाल सकते हैं और हमें इस तरह से सारी मिठाईयों को क्रश कर लेना है और मैं यहां पर सारी मिठाईयों को क्रश कर रही हूं और ड्राइफ फूट्स को जो हमने कट किया था उसे भी अच्छे से मिक्स कर लोंगी हमें मिठाईयों को अच्छे से ब्रेक करना है अच्छे से क्रश करना है कोई गांठी नहीं रहें बिल्कुल स्मूर्थ हो जाए सारा जो मिक्सर हम तयार कर रहे हैं बिल्गोल अच्छे से हमें अपने हातों की help से एकक टुक्रे को अच्छे से ब्रेक करना है इस तरह से आप देख रहे हैं मिठाई का जो मिक्षर हमें में रेडी करना था वो रेडी हो चुका है आये रोटी बदना शुरू करते हैं लोटी बढाने के लिए सबसे पहले मैं यहां पे आंटे की लोई ले रही हूँ एक अमडूत की साइज का मैं लोई ले रही हूँ और इसे अच्छे से हमें गोल कर लेना है इस तरह से और फिर इस लोई में आटे की लोई में हमें थम की हल्प से मैं एक डेप्रेशन दे रही हूँ और इस तरह से इसे घुमाते हुए एक रॉण छोटी सी कडोरी हमें बनानी है आटे की और आप देख सकते हैं मैं इस तरह से घुमाते घुमाते बिल्कुल एक छोटी से किटोरी का शेप ले लिया है हमारी लोई ने और मैं इसमें अब यह मिठाई स्टफ करूँगी जो मिठाई का मिक्स्टर हमने डेडी किया था यह आप अपने अंदाज से मिठाई के स्टफिंग जितना कम और ज्यादा कर सकते हैं इतना ही जादा नहीं डाले नहीं तो हमारी रोटी फट जाएगी इतना ही डाले कि जितनी लोई और आटे की कैपसिटी हो और इस तरह से घुमाते हुए हमें उसे पैक कर लेना है और फिर मैं इसे अपनी दुनों हाथों की हल्प से फोड़ा सा प्रेस कर लूँगी प्रेस करने के बाद हमें इसे आठे में ड्राई आठा जो है मैंने लिया है उसमें डिप करूंगी और अपनी हातों के help से इस तरह से दबाते हुई से थोड़ा सा प्रेस करते हुए एक circle round shape दे दूंगी मैं इसे हाथ से ही थोड़ा प्रेस करते हुए एक round shape दे दिया है ताकि रोटी हमारी फटे नहीं इस तरह से और अब मैं बेलन की हेल्प से रोटी बनाना शुरूर करूंगी हलके हाथों से हमें प्रेस करना है एक रॉंड सर्कल बना लेना है रोटी की शेप में इस तरह से साधा प्रेशर नहीं अपलाई करें से इस पर नहीं तो हमाई जो भी हमारी स्टफिंग वह बाहर आ जाएगी हलके हाथों से हमें बनाना ही है रोटी और इस तरह से मैंने रॉंड शेप में बिल्कुल बना ली है और रोटी हमारी बिल्कुल रेडी है तवा हमारा अल्री गर्म है और जो मैंने रोटी बनाई है अपमें तवे पे डाल दूंगी रोटी डालने के बाद मैं इस लगे रोटी पे तो हमें रोटी दूसी तरफ पलट देनी है और दूसी तरफ भी हमें 20-25 सेकेंड तक के लिए इसी तरफ रोटी को रखना है बेक करना है 20-25 मिनिट जब हो जाए हमारे रोटी हमारी एक साइट से बेक हो जाए फिर हमें इस पे घी डालना है इस तरव से घी डालते हुए मैं चमच की हिल्प से इसे स्प्रेट कर लूँगी evenly और फिर मैं इसे प्लट दूँगी और फिर दोसी तरव हमें घी डालते हुए इसे अच्छे से शेक लेना है और तलते हुए निकाल लेना है और हमारी नोटी बिलकुल रेडी है और यह रोटी हमारी बिलकुल रेडी है मैं इसे डिश आउट कर लूँगे एक प्लेट में और यह हमारी मिठाई की रोटी यह बहुत डिलिशियस है बहुत यमी है मुझसे तो वेट नहीं हो रहा ट्राइ करने के लिए और इसी तरह आप भी जतनी रोटी चाहें आप बना ल भी बना लें और यह बहुत है बहुत नहीं कैया है और उसी तरह आप जीतनी चाहें उतनी रोटी बना लें और यह बुत पसंद आएगी मुझे भी पिपसंदें और मुझसे यूं मीठाई खाई नहीं चाहती है लेकिन इस तरह से स्टफ्प करेह मैं यह जरूर खाती हू मुझे बहुत अच्छी लगती है आप भी अपनी घरों पर ट्राइ करें और मुझे बताएं कि आपको यह एक्स्परिमेंट कैसा लगा अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें मेरे चानल को सब्सक्राइब करें थाइब करें मेरे वीडियो करें मेरे थाइब करें तुम जा शूब करें मेरे यह वीडियो कि आपको लगती है